Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed semester 4 according to Kanpur university, जो आपका सेकंड पेपर है जिसका नाम है भारत में शिक्षा के वर्तमान मुद्दे। ठीक है, तो यह आपका सेकंड पेपर है according to Kanpur university B.Ed semester 4। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं PYQ, यानी कि पिछले साल सेमेस्टर 4 में जो क्वेश्चन पेपर आया था, ये वही क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चंस हैं जो आज हम लोग कवर करेंगे। इन क्वेश्चंस के माध्यम से आप ये समझ पाएंगे कि, कि किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं आपके सेकंड पेपर में और कैसे आपकी प्रिपरेशन चल रही है। इसी तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आप कितना अटेम्प्ट कर पाएंगे, क्वेश्चंस का लेवल क्या रहता है, लैंग्वेज क्या रहती है, किस टॉपिक से क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं, ये सारी चीज़ें हमें पता लगती हैं क्वेश्चन पेपर के माध्यम से ही। ठीक है, तो पेपर फर्स्ट का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हम लोग कर चुके हैं, ये आपका सेकंड पेपर है। आइए शुरू करते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्लासेस जल्दी ही शुरू करने वाले हैं। चलिए, पहला क्वेश्चन कहता है, प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य बच्चों को सामंजस्यपूर्ण और सफल विकास की डैश प्रदान, प्रदान करना है। तो प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य, प्राथमिक शिक्षा का मतलब यहाँ से कक्षा 1 से 5 हो गया। ठीक है, इस यहाँ पे जो बच्चे को शिक्षा दी जाती है उसका उद्देश्य होता है कि बच्चों को सामंजस्यपूर्ण और सफल विकास की सुविधा प्रदान की जाए, यानी कि बच्चों को ऐसी फैसिलिटीज, ऐसी सुविधा दी जाए कि बच्चे का हर तरीके से डेवलपमेंट हो सके, बच्चे का, अ, जो है सर्वांगीण विकास हो सके। ठीक है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो सी है वहाँ राइट हो जाएगा। हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सर्व शिक्षा अभियान, यहाँ पे एस एस ए भी लिखा हो सकता था, इसका उद्देश्य क्या होता है? सर्व शिक्षा अभियान का मतलब होता है जहाँ पे सभी के लिए शिक्षा हो, यानी कि किसी भी, आ, किसी भी जाति, धर्म या लिंग या मतलब किसी भी तरीके से कोई भेदभाव ना हो, सबके लिए शिक्षा होनी चाहिए, वो होता है सर्व शिक्षा अभियान, कोई भी छूटना नहीं चाहिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी राइट हो गया। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट हम, अ, हमारा है क्वेश्चन, सर्व शिक्षा अभियान की संरचना किस स्तर पर होती है? सर्व शिक्षा अभियान की जो संरचना होती है वह गांव, ब्लॉक, समूह और स्कूल, इन सभी के लिए होती है। तो दोनों ऑप्शन ए और फर्स्ट और सेकंड दोनों ही राइट हो जाएंगे। सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करना है। प्रारंभिक शिक्षा यहाँ पे 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों के लिए है। ठीक है, सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य होता है कि जो प्रारंभिक शिक्षा है वह यानी कि 6 से 14 वर्ष की आयु के जो बच्चे हैं उन सभी के लिए, उन सभी को शिक्षा प्रदान की जाए। ठीक है, ऑप्शन जो बी था वो यहाँ पे हमारा राइट हो जाता है, 6 से 14 वर्ष की आयु।
आगे बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, प्राथमिक स्तर पर लड़कियों की शिक्षा के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम N P E G E L में एक संशोधन है। तो एक जो संशोधन है वो क्या संशोधन है? वह है सर्व शिक्षा अभियान की योजना। क्या है? सर्व शिक्षा अभियान की योजना, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन मिलता है एस एस ए, यानी कि सर्व शिक्षा अभियान के राष्ट्रीय मिशन में निम्नलिखित में से निकाय शामिल हैं। कौन सा निकाय इसमें शामिल है? तो देखिए यहाँ पे अगर मैं अकॉर्डिंग टू the option बात करूँ तो प्रॉपर तरीके से ऑप्शन मैच नहीं हो रहे हैं चारों के चारों, क्योंकि एस एस ए के राष्ट्रीय मिशन में तीन निकाय शामिल हैं। समझते चलिए क्वेश्चन को, तीन, हालांकि आज हम बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उसको डिस्कस कर लेंगे। तीन निकाय इसमें शामिल हैं, जिसमें जो पहला निकाय है उसका नाम है, नोट कर लीजिए, शासी परिषद। क्या नाम है? शासी परिषद, पहला हो गया। जो सेकंड वन है उसका नाम है कार्यकारी समिति। देखिए कार्यकारी समिति, ठीक है, ये हो गया। और तीन नंबर पे हमारा आता है परियोजना अनुमोदन बोर्ड, परियोजना अनुमोदन बोर्ड, इसके आगे लिख लीजिए। ओके, अब इसमें ना तो शासी परिषद है और कार्यकारी सर्वेक्षण है, कार्यकारी समिति नहीं है, परियोजना है लेकिन परियोजना समिति है, परियोजना अनुमोदन बोर्ड यहाँ पे नहीं है। तो ये हमारे तीन है, इसमें से ध्यान रखिएगा। ओके, ऑप्शन में कोई नहीं है, कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। क्वेश्चन कहता है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार, यानी कि एनईपी 2020 के अकॉर्डिंग प्राथमिक स्तर पर मूल्यांकन होना चाहिए। तो प्राथमिक स्तर पर रचनात्मक मूल्यांकन होना चाहिए और यहाँ पे जो है कि एक नियमित होना चाहिए। शिक्षण अधिगम को अनुकूलित करने के लिए भी मूल्यांकन होना चाहिए। तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का प्रस्ताव है, क्या प्रस्ताव है? तो इसका प्रस्ताव है स्कूली पाठ्यक्रम सामग्री में कमी नहीं आनी चाहिए और दूसरा है विद्यालय पाठ्यक्रम में लचीलापन भी होना चाहिए। तो ऑप्शन फर्स्ट और सेकंड दोनों ही राइट हो जाते हैं। रटने पर जोर बिल्कुल नहीं, रचना आलोचनात्मक चिंतन पर बल भी नहीं है। आगे बढ़ेंगे तो प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण है। प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण का यहाँ पे संवैधानिक प्रावधान भी है, मौलिक अधिकार भी है। जब दोनों ही ऑप्शन सही है तो फिर हम दोनों ए और बी के साथ में चले जाएंगे। क्वेश्चन कहता है एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? वेरी सिंपल एंड सरल क्वेश्चन। एनसीईआरटी की जो स्थापना है वह 1 सितंबर 1961 को हुई थी। कब हुई थी? 1 सितंबर 1961 को एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी।
ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर होती है। एनसीईआरटी की स्थापना जो है वह कब हुई थी? 1 सितंबर 1961 को एनसीईआरटी की स्थापना हुई थी। यदि आपसे एनसीईआरटी की फुल फॉर्म पूछ ले तो आप क्या बताएंगे? एनसीईआरटी की फुल फॉर्म होती है national council of educational research and training. बात क्लियर होती है, हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन क्वेश्चन इस राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा तैयार करने के लिए उत्तरदायी संस्था कौन सी है? तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा तैयार करने के लिए जो उत्तरदायी संस्था है वह एनसीईआरटी यानी कि national council of educational research and training ही है। ऑप्शन जो सी है यहाँ पे वह राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, डाइट की स्थापना निम्न की संस्तुति में की गई थी। डाइट की जो स्थापना है वह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की संस्तुति में की गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 राइट हो जाएगा, जिसकी संस्तुति में डाइट की स्थापना की गई थी। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में निम्न समय सीमा के भीतर भारत में प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की उपलब्धि की परिकल्पना की गई है। तो यह परिकल्पना 10 वर्षों में की गई है। कितने वर्षों में? 10 वर्षों में। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। एसएसए के शुभारंभ पर केंद्र और राज्य सरकारों के बीच डैश वित्तीय व्यवस्था साझा की गई थी। तो यह वित्तीय व्यवस्था पचहत्तर अनुपात पच्चीस, पचहत्तर अनुपात पच्चीस के रेशियो में वित्तीय व्यवस्था साझा की गई थी। रेशियो क्या था? पचहत्तर अनुपात पच्चीस का। ध्यान रखिएगा, अगर आप अभी से नहीं पढ़ेंगे तो पिछड़ जाएंगे और लास्ट में आपसे कोर्स कवर नहीं होगा। वह निकाय को, वह निकाय जो राष्ट्रीय स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान के कार्यान्वयन, निगरानी और मूल्यांकन के लिए एक नोडल एजेंसी के रूप में काम करता है, वह है एनसीईआरटी ही है। कौन सा? एनसीईआरटी ही है। ठीक है, जो राष्ट्रीय स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान के कार्यान्वयन, निगरानी और मूल्यांकन के लिए एक नोडल एजेंसी के रूप में काम करता है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी को पहली बार वर्ष में, किस वर्ष में राज्य शिक्षा संस्थाओं में स्थापित किया गया था? तो एनसीईआरटी को पहली बार 1983 में, कब? पहली बार 1983 में राज्य शिक्षा संस्थानों के रूप में स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। राज्य स्तर पर स्कूल शिक्षा एवं शिक्षक शिक्षा के शैक्षिक कार्यक्रमों की योजना, कार्यान्वयन एवं मूल्यांकन के लिए उत्तरदायी निकाय कौन सा है? तो वह उत्तरदायी निकाय जो है वह एससीईआरटी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? एससीईआरटी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है, देखिए एससीईआरटी का मुख्य कार्यक्षेत्र क्या है? एससीईआरटी का मुख्य कार्यक्षेत्र है अंग्रेजी, विज्ञान और गणित शिक्षा को बढ़ावा देना। ठीक है, एससीईआरटी की यदि फुल फॉर्म पूछ ले आपसे तो क्या बताएंगे? State council of educational research and training. क्या होती है?
S for state, C for council और ई फॉर होता है educational, R for research, T for training. ठीक है, बात क्लियर होती है। ऑप्शन यहाँ पे जो ए है वह राइट हो जाता है। किस पंचवर्षीय योजना के बाद एसएसए के लिए केंद्र और राज्य सरकारों के बीच वित्तीय वित्तीय अवस्था 50 रेशियो 50 को साझा किया जाना चाहिए? तो वह है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। कौन सी? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। ऑप्शन सी राइट हो जाता है। डाइट का महत्वपूर्ण काम क्या है? डाइट का महत्वपूर्ण काम होता है प्रारंभिक शिक्षण प्रशिक्षण। क्या होता है? प्रारंभिक शिक्षण शिक्षक प्रशिक्षण काम किसका है? डाइट का काम है। आगे बढ़ेंगे। डाइट स्थापित की गई थी। जो डाइट है यह प्रथम स्तरीय स्तर पर स्थापित की गई थी। प्रथम स्तरीय स्तर पर डाइट को स्थापित किया गया था। ठीक है, आज हम समझा इसलिए नहीं रहे हैं क्योंकि इसमें सिर्फ क्वेश्चंस आपको बताने हैं, क्वेश्चंस दिखाने हैं। ओके, प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में निम्न लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करता है। कौन करता है? तो वह पहुंच, प्रतिधारण और प्रगति। पहुंच, प्रतिधारण और प्रगति। किस आयोग के अकॉर्डिंग प्रारंभिक शिक्षा को बच्चों <coughs> सॉरी किस आयोग के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा को बच्चों को जिम्मेदार और उपयोगी नागरिक बनाने के लिए तैयार करना चाहिए? तो वह है हंटर कमीशन के अकॉर्डिंग। क्या हंटर आयोग के अकॉर्डिंग प्रारंभिक शिक्षा को प्रारंभिक शिक्षा को बच्चों को जिम्मेदार और उपयोगी नागरिक बनाने के लिए बनने के लिए तैयार करना चाहिए? हंटर कमीशन के अकॉर्डिंग ये बात कही गई है। आगे बढ़ेंगे। शिक्षा में क्वेश्चन कहता है शिक्षा में राज्य और संघ के बीच समन्वय निम्न में से किसके द्वारा लाया जाता है? तो ये जो समन्वय है वह मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसको हम एमएचआरडी भी कहते हैं, इसके द्वारा लाया जाता है। ऑप्शन सी राइट हो जाता है। हम आगे बढ़ जाएंगे। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का गठन कब किया गया था? राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का जो गठन है वह 13 जून 2005 को किया गया था। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का गठन 13 जून 2005 को किया गया था। यदि आपने अभी तक हमारा पेड कंटेंट नहीं लिया है, इसका मतलब आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि लास्ट में आपके पास समय बचेगा नहीं पढ़ने के लिए और सिलेबस आपका बहुत ज़्यादा है। फोर्थ सेमेस्टर में बहुत सिलेबस है, कवर नहीं होगा आपसे। क्वेश्चंस आप देख पा रहे हैं किस तरीके से पूछे जा रहे हैं। ये मैं आपको सिर्फ वन लीनियर कंटेंट दिखा रहा हूँ। वन लीनियर का मतलब यहाँ पे एक लाइन में क्वेश्चन को कवर कर दिया गया है। बाकी आपको फुल सब्जेक्टिव भी मिलेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी दिए जाते हैं। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें वन लीनियर में दी जाती हैं, जैसे कि एनईपी जो है इसमें जो आपका एजुकेशन स्ट्रक्चर आया, ठीक है, उसमें फिर चार स्टेज अलग अलग हैं, किस स्टेज में किसकी बात हो रही है, हर चीज़ को डिटेल तरीके से, ठीक है। वैदिक काल, बौद्ध काल से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पे, मुस्लिम काल यहाँ भी है ना आपका सेकंड सेमेस्टर में भी है। फिर यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांति हुई, उनसठ में सरकार ने प्राथमिक शिक्षा कर लगाया, बयासी में विलियम हंटर की अध्यक्षता में भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति हुई, निन्यानवे में लॉर्ड कर्जन भारत का वायसराय बनकर के आया। गोखले ने 16 मार्च 1911 को केंद्रीय धारा सभा में अपना प्राथमिक शिक्षा संबंधक विधेयक प्रस्तुत किया। बहुत सारे विद्यार्थियों ने पेड कंटेंट लेकर के अपनी पूरी पढ़ाई शुरू कर दी है।
आपने नहीं लिया है तो आप इसका मतलब है कि पिछड़ गए हैं। ओके, शिक्षा के तीन स्तर माने गए हैं, वो आपके सामने है। और इस तरीके से ये क्या है, हमारा वन लीनियर कंटेंट होता है जो बेस्ट होता है। ओके, यहाँ पे इस समय देश में लगभग तीन सौ छियासी राज्य विश्वविद्यालय हैं, देश में लगभग तीन सौ सत्ताईस निजी विश्वविद्यालय हैं। और ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इससे ये क्या है कि इसमें आप कम से कम समय में बेहतर से बेहतर प्रिपरेशन कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा, ये जो नंबर आप देख पा रहे हैं nine six two eight one eight two six four nine, ठीक है, इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की डिटेल इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। ध्यान दीजिए nine six two eight one eight two six four nine, इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा नोट्स के लिए, ठीक है। और जो हमारे नोट्स होते हैं फुल कंप्लीट नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्म में व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कराए जाते हैं। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की स्थापना किस वर्ष में एक सलाहकार निकाय के रूप में की गई थी? अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद की स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में एक सलाहकार निकाय के रूप में की गई थी। क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ पैंतालीस हमारा राइट आंसर हो जाएगा। किस आयोग की सिफारिश पर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी कि एन सी टी ई एक वैधानिक निकाय के रूप में स्थापित हुआ? तो यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी आयोग की सिफारिश पर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एक वैधानिक निकाय के रूप में स्थापित हुआ था। ओके, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी जो है यहाँ पे वो राइट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी जो आपके जैसे पवन की सीरीज़ है, गोल्ड सीरीज़ है, आपका इजी नोट्स है, इसकी भी कंप्लीट पीडीएफ आप तक पहुंचाई जाती है। जो ऑब्जेक्टिव पिछली बार आई थी, इस बार तो ऑब्जेक्टिव नहीं आ रहा, सब्जेक्टिव आ रहा है। किसकी अनुशंसा पर अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद को वैधानिक शक्ति प्रदान की गई थी? किसकी? तो वह राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की अनुशंसा पर अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद को वैधानिक शक्ति प्रदान की गई थी। ऑप्शन नंबर जो सी है वो वह इसमें भी वही राइट हो जाएगा। विश्वविद्यालय जो संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित किए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें केंद्रीय विश्वविद्यालय या सेंट्रल यूनिवर्सिटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सेंट्रल यूनिवर्सिटी कहा जाता है। भारत सरकार द्वारा हाल ही में प्राथमिक स्तर पर डैश शिक्षा के लिए अतिरिक्त घटक प्रदान करने के लिए एसएसए की मौजूदा योजना के अतिरिक्त समर्थन के रूप में N P E G E L की शुरुआत की गई। इसकी शुरुआत कब की गई? तो इसकी शुरुआत जो है वो बालिकाओं के लिए की गई थी, ठीक है। बालिकाओं की शिक्षा के लिए अतिरिक्त घटक प्रदान करने के लिए एसएस की मौजूदा योजना के अतिरिक्त, यानी कि जो सर्व शिक्षा अभियान है वो तो योजना मौजूद थी ही, उसके अतिरिक्त समर्थन के रूप में N P E G E L की शुरुआत की गई थी सिर्फ बालिकाओं के लिए। किसके लिए? बालिकाओं के लिए।
ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर वही क्वेश्चन हमारे पास, N P E G E L का पूरा नाम क्या है? N P E G E L का पूरा नाम है प्रारंभिक स्तर पर बालिकाओं की शिक्षा के लिए राष्ट्रीय योजना। प्रारंभिक स्तर पर बालिकाओं की शिक्षा के लिए राष्ट्रीय योजना। Okay, N P E G E L. N P S T का पूरा रूप क्या है? एन पी एस टी का पूरा नाम होता है national professional standards for teacher. National professional standards for teacher. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन कहता है निष्ठा योजना किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? निष्ठा योजना जो है डियर फ्रेंड, यह मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एम एच आर डी के द्वारा प्रारंभ की गई थी। किसके द्वारा? मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो योजना है, जिसको हम एम एच आर डी भी कहते हैं, यह जो है इसी के द्वारा, निष्ठा योजना इसी के द्वारा शुरू की गई थी। मानव संसाधन विकास मंत्रालय और राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने किसके सहयोग से दीक्षा का शुभारंभ किया था? तो इन्होंने गैर सरकारी संस्थाओं के सहयोग से दीक्षा का शुभारंभ किया था। ऑप्शन बी राइट हो जाता है। आगे बढ़ेंगे तो एच आर डी मंत्रालय द्वारा सार्थक लॉन्च किया। एच आर डी तो नहीं होना चाहिए यहाँ पे, एम एच आर डी होना चाहिए था। चलो एच आर डी लिखा है। एच आर डी द्वारा सार्थक लॉन्च किया गया है, तो यह कब लॉन्च किया गया है? यह 29 जुलाई 2020 को लॉन्च किया गया है। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन कहता है 36 नंबर, राष्ट्रीय परामर्शदाता मिशन एन एम एम किसके द्वारा लागू किया गया है? एन एम एम N C T E यानी कि राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद, जिसको हम एन सी टी ई कहते हैं, के द्वारा लागू किया गया है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Very good. निम्नलिखित में से कौन सी एन सी ई आर टी की घटक इकाई नहीं है? एन सी ई आर टी घटक इकाई नहीं है तो वह N C T E. N C T जो है वह एन सी ई आर टी की घटक इकाई नहीं मानी जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम एन सी टी ई द्वारा मान्यता प्राप्त नहीं है? तो वह है बीटेक एजुकेशन। क्या है? BTech education. निम्नलिखित में से कौन सी शैक्षिक नियोजकों और प्रशासकों को प्रशिक्षण देने वाली एक स्वायत्त संस्था है? तो वह है एन सी टी ई। कौन सी संस्था है? एन सी टी ई। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एस सी ई आर टी कब अस्तित्व में आया? एस सी ई आर टी की हमने फुल फॉर्म पीछे बताई थी, state council of educational research and training. कब अस्तित्व में आया? तो यह आया था 5 जनवरी 1979 में अस्तित्व में आया था। फाइव पाँच जनवरी 1979 में। नैक प्रत्यायन मूल्यांकन गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करती है, तो यह शिक्षा की दिशा में, ठीक है, शिक्षा की गुणवत्ता सुधारने की दिशा में काम करती है। ऑप्शन सी राइट हो गया। Very good. नैक का पूरा नाम क्या होता है? नैक का पूरा नाम होता है national assessment and accreditation council. National assessment and accreditation council, यह नैक का पूरा नाम होता है।
इतनी बात क्लियर होती है। एसएसए की प्रगति की निगरानी के लिए 2017 में कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया था? तो वह था हमारा शगुन पोर्टल। कौन सा पोर्टल लॉन्च लॉन्च किया गया था? शगुन पोर्टल लॉन्च किया गया था। प्रारंभिक बचपन की देखभाल और शिक्षा ईसीसीई को स्कूली शिक्षा का डैश माना जाता है। क्या माना जाता है? स्कूली शिक्षा का अनुवर्ती माना जाता है। क्या माना जाता है? इसको स्कूली शिक्षा का अनुवर्ती माना जाता है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नया नाम क्या है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नया नाम शिक्षा मंत्रालय है। क्या नाम है? शिक्षा मंत्रालय। एनआईओएस का पूरा रूप क्या है? एनआईओएस का पूरा रूप है national institute of open schooling. National institute of open schooling. इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शिक्षा का व्यवसायीकरण तब होता है जब मानविकी को दी जाने वाली प्रधानता डैश है और छात्रों की मांग पर ध्यान बढ़ जाता है, तो वह उसकी जब प्रधानता कम हो जाती है, जब उसकी प्रधानता कम हो जाती है। ध्यान दीजिए, शिक्षा का व्यवसायीकरण तब होता है जब मानविकी को दी जाने वाली दी जाने वाली प्रधानता कम हो जाती है और छात्रों की मांग पर ध्यान बढ़ जाता है, तब शिक्षा का व्यवसायीकरण हो जाता है। इतनी बात क्लियर होती है, very good. Question number 48 कहता है एनईपी 1986 के अंतर्गत सरकार ने डैश इलाकों में नवोदय विद्यालय और प्राथमिक विद्यालय खोले, तो वह दूर दराज इलाकों में। किन इलाकों में? दूर दराज इलाकों में। आगे बढ़ेंगे। राष्ट्रीय शिक्षा आयोग ने बजट का कितने प्रतिशत शिक्षा पर व्यय करने का सुझाव दिया था? तो इन्होंने 6%, ठीक है। राष्ट्रीय शिक्षा आयोग ने बजट का 6% शिक्षा पर व्यय करने का सुझाव दिया था कि जो बजट है उसका 6% जो है वह शिक्षा पर खर्च होना चाहिए। 50 नंबर क्वेश्चन कहता है शिक्षा की गुणवत्ता में तब तक सुधार नहीं किया जा सकता जब तक शिक्षक और छात्र अनुपात को प्रबंधकीय अनुपात से डैश नहीं किया जाता। प्रबंधकीय अनुपात से कम नहीं किया जाता तब तक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार नहीं हो सकता। Option C is the right one over here. अभी हम आपको वन लीनियर कंटेंट दिखा रहे थे सेकंड पेपर का। ये सेकंड पेपर का चैप्टर वाइज एमसीक्यूज है। चैप्टर वाइज एमसीक्यूज जो है जिसमें जो आंसर रहेगा उसको अलग कलर से हाईलाइट कर दिया गया है, यानी कि डिफरेंट कलर से कर, लिख दिया गया है ताकि आप चीज़ों को बेहतर तरीके से समझ पाएँ, ठीक है। और चैप्टर वाइज रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स, बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट और जो आपको कहीं नहीं मिलने वाला है, ठीक है। क्योंकि मार्केट से जो ऑब्जेक्टिव जो आप इजी नोट्स लेंगे वह भी कैसे हैं, सब्जेक्टिव में आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ से जो उसमें चार पेज हैं पीछे ऑब्जेक्टिव के, वो यहाँ से दिए जा रहे हैं। यहाँ से तो जो पिछली बार फुल ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन बैंक आए थे उनकी कंप्लीट नोट्स दिए जाते हैं, कंप्लीट पीडीएफ बना करके दी जाती है एक्स्ट्रा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 51 कहता है एनईपी 2020 भारत को वैश्विक ज्ञान की महाशक्ति बनाने के लिए तत्पर है। एनईपी 2020 जो है, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई है, वो भारत को एक ग्लोबली ज्ञान की महाशक्ति बनाने के लिए तत्पर है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ग्रामीण विश्वविद्यालय की अवधारणा किस आयोग ने सर्वप्रथम दी थी? ग्रामीण विश्वविद्यालय की अवधारणा सबसे पहले जिस आयोग ने दी थी उसका नाम विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग है। क्या नाम है? विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने दी थी। डेलर्स रिपोर्ट में वर्णित चार स्तंभों में निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षा का आधार नहीं है? तो वह खुश रहना सीखना, ये जो है शिक्षा का आधार नहीं है। बाकी जानना सीखना, करना सीखना, साथ रहना सीखना, ये सभी जो है शिक्षा के स्तंभ बताए गए हैं उसमें डेलर्स रिपोर्ट में। ठीक है, बात क्लियर होती है, वेरी गुड। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को भारत सरकार द्वारा कब घोषित किया गया था? तो इसको जो है 29 जुलाई 2020 को घोषित किया गया था। कौन? 29 जुलाई 2020 को एनईपी 2020 को भारत सरकार के द्वारा घोषित किया गया था। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। एनईपी 2020 के मुख्य भाग जो हैं वो चार हैं। कौन? Five plus three plus three plus four, ये जो है एजुकेशन स्ट्रक्चर है एनईपी 2020 का। ओके, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 द्वारा प्रस्तुत नवीन शिक्षा संरचना जो है वह five three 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 four है। ओके, अभी हमने आपको अपने नोट्स में दिखाया था कि किस तरीके से इसको अलग अलग करके पाँच साल में क्या है, तीन में क्या है, तीन में क्या है, चार में क्या है, विधिवत तरीके से समझाया हुआ है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग कब अस्तित्व में आया? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग जो था वह 28 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को अस्तित्व में आया। ओके, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग वो 28 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को अस्तित्व में आया था। उच्च शिक्षा में 2035 तक सकल नामांकन अनुपात लक्ष्य कितना निर्धारित किया गया है? तो यह 50% निर्धारित किया गया है। कितना? 50%। भारत में शिक्षा स्तर में गिरावट का कारण क्या है? तो इसमें शिक्षा स्तर में गिरावट नंबर एक तो अभिभावकों के दृष्टिकोण में परिवर्तन है, शिक्षा के लिए बजट में प्रावधान बहुत कम दिए जा रहे हैं, शिक्षण संस्थाओं में छात्र छात्राओं की संख्या भी बढ़ती जा रही है। इन सभी, ये सभी कारक हैं जिससे शिक्षा का स्तर गिरता जा रहा है। ऑप्शन नंबर डी हम यहाँ पे लॉक कर देंगे। परीक्षा सुधार का मुख्य लक्षण क्या है? परीक्षा सुधार का मुख्य लक्षण है विश्वसनीयता बढ़ाना, वैलिडिटी बढ़ाना, मूल्यांकन को एक सतत प्रक्रिया बनाना। जब तीनों ऑप्शन राइट होते हैं तो फिर हम ऑप्शन नंबर डी के साथ में चले जाते हैं। ऐसी क्रियाएं जिनमें वर्तमान शिक्षा प्रणाली में ध्यान नहीं दिया जाता है वह जैसे समस्या निवारण हो गया, सृजनात्मक चिंतन पर जोर नहीं दिया जा रहा है, तर्क वितर्क ग्रुप डिस्कशन पर जोर नहीं दिया जा रहा है, तो ये वो सभी जो है कि क्रियाएं हैं जिनमें वर्तमान शिक्षा प्रणाली पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। प्रथम पंचवर्षीय योजना में, प्रथम प्रथम पंचवर्षीय योजना में भारत में किस शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी? तो वह था हमारा माध्यमिक शिक्षा आयोग। प्रथम पंचवर्षीय योजना में भारत में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी। इतनी बात यहाँ तक क्लियर हो जाती है। वेरी गुड, आगे बढ़ेंगे। चलिए यहाँ से बात करते हैं एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी। अच्छा, जो नंबर हमने दिया है nine six two eight one eight two six four nine, यही वो नंबर है जहां आपको Whatsapp मैसेज करना है नोट्स के लिए, ठीक है। Okay, nine six two eight one eight two six four nine, जिसमें आपको फुल सब्जेक्टिव कंटेंट दिया जाता है, आपको फुल ऑब्जेक्टिव कंटेंट दिया जाता है, आपको वन लीनियर दिए जाते हैं, आपको PYQs मिल जाते हैं, आपको subjective, objective, one linear PYQs और क्वेश्चन बैंक की कंप्लीट पीडीएफ भी यहाँ पे आपको मिल जाती है। सारा कंटेंट एक जगह लेने के लिए आप हमें अभी मैसेज करें। एनसीआर पहले क्लास देख लीजिए। एनसीईआरटी की स्थापना जो है वह 1961 में हुई थी प्यारे दोस्तों। कब हुई थी? एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में हुई थी। भारतीय शिक्षा आयोग को पोषण संबंधी सहायता का राष्ट्रीय कार्यक्रम यानी कि N P N S P E का लोकप्रिय नाम जो है वह मिड डे मील है। क्या है? Mid day meal. Option B right हो जाएगा। ओके, किस स्तर की शिक्षा का उद्देश्य बालकों में अच्छी आदतों व शिष्टाचार को समझने में मदद करना है? तो वह पूर्व प्राथमिक, ठीक है, पूर्व प्राथमिक स्तर की शिक्षा का उद्देश्य बालकों में अच्छी आदतों व शिष्टाचार को समझने में मदद करना है, पूर्व प्राथमिक शिक्षा हो जाएगी। डीपीईपी कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? डीपीईपी कार्यक्रम की जो शुरुआत है वह उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। सिंपल सा क्वेश्चन है, साधारण सा आंसर है। माध्यमिक शिक्षा आयोग द्वारा निर्धारित शिक्षा का उद्देश्य क्या है? माध्यमिक शिक्षा आयोग द्वारा निर्धारित शिक्षा का उद्देश्य है नेतृत्व क्षमता का विकास करना, व्यावसायिक दक्षता का विकास करना, लोकतांत्रिक नागरिकता का विकास करना। ये सभी ऑप्शन जो यहाँ पे वो राइट हैं। मध्यकाल में शिक्षा को किन दो स्तरों में विभाजित किया गया था? मध्यकाल में शिक्षा को दो स्तर, एक तो प्राथमिक था, दूसरा उच्च था, जिसमें विभाजित किया गया था। एम फिल कोर्स बंद कर दिया जाना चाहिए। एम फिल कोर्स जो है वह N E P twenty twenty के द्वारा कहा गया है कि इसको बंद कर दिया जाना चाहिए। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यानी कि बी एच यू किस प्रकार का विश्वविद्यालय है? जो बी एच यू है यह एक केंद्रीय यूनिवर्सिटी यानी कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। बी एच यू सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। जब आप एक बालक को शिक्षित करते हैं तो एक व्यक्ति को शिक्षित करते हैं, परंतु यदि एक बालक को शिक्षित करते हैं, एक बालिका को शिक्षित करते हैं, तब आप एक परिवार को शिक्षित करते हैं। यह कथन किसका है? प्यारे दोस्तों, यह कथन पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का है। किसने कहा? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ऐसा कहा है। Very good. भारत सरकार ने शिक्षा कार्यक्रम में प्रसारण हेतु डैश कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो इन्होंने जो है कि निष्ठा और दीक्षा ये दोनों ही पोर्टल लॉन्च किए हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाएगा। वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन कहेगा मूल्यांकन प्रणाली के संपूर्ण सुधार के लिए नए राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र की स्थापना की गई है। तो नए मूल्यांकन केंद्र की जो स्थापना है वह किसके तहत? परख के तहत की गई है। किसके तहत? परख। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 भारतीय संविधान के किस संशोधन के तहत सामने आया? तो यह छियासीवां जो संविधान संशोधन हुआ था उसके तहत सामने आया है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना की शुरुआत कब हुई थी? इसकी जो शुरुआत है वह जुलाई 2004 में। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना की शुरुआत जुलाई 2004 में हुई। भारत में शिक्षक शिक्षा का नियामक निकाय क्या है? भारत में शिक्षक शिक्षा का नियामक निकाय एनसीटीई है। क्या है? एनसीटीई। डाइट की स्थापना की अनुशंसा किस पर आधारित है? डाइट की स्थापना की जो अनुशंसा है प्यारे दोस्तों वह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 पर आधारित है, इसलिए ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह डेफिनेटली राइट हो जाता है। एनसीईआरटी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम, तो वह इंडियन एजुकेशन रिव्यू भी है, प्राथमिक शिक्षक भी है, स्कूल साइंस भी है। ये तीनों ही पत्रिकाएं ऐसी हैं जो एनसीईआरटी के द्वारा प्रकाशित हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देश के विश्वविद्यालयों में कृषि विश्वविद्यालयों का प्रतिशत कितना है? कृषि विश्वविद्यालयों का जो परसेंटेज है वह 18 है, यानी कि 18 परसेंटेज, 18 प्रतिशत कृषि विश्वविद्यालय हैं देश के विश्वविद्यालयों में। ओके, लाइट बट टाइट यह नियामक संरचना बनाई गई है। लाइट बट टाइट जो नियामक संरचना है वह एनईपी 2020 के माध्यम से बनाई गई है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में कहा गया है कि प्रत्येक शिक्षक डैश का सीपीडी प्रत्येक वर्ष करना अनिवार्य है। तो यह जो बात कही गई है वो कितनी कही गई है? 50 घंटे के लिए। ओके, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में कहा गया है कि प्रत्येक की प्रत्येक शिक्षक 50 घंटे का सीपीडी प्रत्येक वर्ष करना उसके लिए अनिवार्य है। डी डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल की स्थापना कब हुई? डिस्टेंस एजुकेशन काउंसिल की स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई। कब हुई? उन्नीस सौ इक्यानवे में। डीईबी का पूरा रूप क्या है? डीईबी का पूरा रूप है distance education bureau. Distance education bureau. दूरस्थ शिक्षा की चुनौतियों का सामना करने हेतु किया जा सकता है। क्या किया जा सकता है? तो यहाँ पे नियोजन या फिर प्लानिंग की जा सकती है। क्या किया जा सकता है? नियोजन या फिर प्लानिंग की जा सकती है। स्किल इंडिया मिशन का लक्ष्य 300 मिलियन युवाओं तक पहुंचना था।
तो 2022 तक। कब तक? 2022 तक स्किल इंडिया मिशन का लक्ष्य 300 मिलियन युवाओं तक पहुंचना था, जो कि पॉसिबल नहीं हो पाया। माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा में एस यू पी डब्ल्यू को डैश के लिए एक अलग विषय के रूप में प्रस्तावित किया गया। तो यह सामाजिक विकास के लिए, किसके लिए? सोशल डेवलपमेंट के लिए एक अलग विषय के रूप में इसको प्रस्तावित किया गया था। भारत में कितने रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन हैं? तो भारत में total 5 regional institute of education है। ऑप्शन डी राइट हो जाता है। N I E, C I E T, E R I C और आर आई ई एस, ये जो घटक हैं वो किसके घटक हैं? ये सभी एन सी आर टी के घटक हैं प्यारे दोस्तों। किसके? एन सी आर टी के। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। वर्तमान में यूजीसी के चेयरमैन कौन हैं? वर्तमान में यूजीसी के जो चेयरमैन हैं वो प्रोफेसर एम जगदीश कुमार हैं। कौन? Professor M Jagdish Kumar. Operation black board कब शुरू हुआ था? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड उन्नीस सौ सत्तासी में शुरू हुआ था। उन्नीस सौ सत्तासी में शुरू हुआ था। पढ़े भारत बढ़े भारत का मुख्य उद्देश्य है पढ़ने व लिखने की कुशलता के साथ गणितीय कुशलता में सुधार करना ही पढ़े भारत बढ़े भारत का मुख्य उद्देश्य है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कितने दिनों के बैग लेस डेज की बात एन ई पी 2020 में 6 से 8 के लिए की गई है, यानी कि उसमें बैग नहीं लेकर के जाना है क्लास में। कितने दिनों के लिए बात की गई है? तो ये जो बात हुई है वह 10 दिन के लिए की गई है, जिसमें जो है बैग लेस डेज की बात की गई है। 10 दिन आपको स्कूल में जाना है पर बैग नहीं लेकर के जाना है। एन ई पी 2020 की मसौदा समिति के जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर के कस्तूरी रंगन थे। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट हो जाता है। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? राष्ट्रीय साक्षरता मिशन डियर फ्रेंड 1988 में प्रारंभ हुआ था। Indira Gandhi national open university की स्थापना कब हुई थी? Indira Gandhi national open university की स्थापना 1985 में हुई थी। कब हुई थी? 1985 में। एन ई पी 2020 को लागू करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? तो वह प्रथम राज्य कर्नाटक है, जिसने एन ई पी 2020 को सबसे पहले लागू किया। लर्निंग द ट्रेजर विद इन किस रिपोर्ट को कहा जाता है? लर्निंग द ट्रेजर विद इन जो है यह डेलर्स रिपोर्ट को कहा जाता है। किस रिपोर्ट को? डेलर्स रिपोर्ट को। ठीक है, जैसा कि मैं बात कर रहा था कि आपको जो है ये जो क्वेश्चन बैंक आते हैं, जैसे पवन का क्वेश्चन बैंक है सेकंड पेपर का, ठीक है, तो इसमें ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इधर क्वेश्चन लिखे हैं, सामने उसका आंसर दिया हुआ है, ठीक है। इसकी भी कंप्लीट पीडीएफ दी जाती है, क्योंकि पिछले साल ये Pawan, exam time, gold series, easy notes, ये सारे फुल ऑब्जेक्टिव में आ रहे थे, ठीक है, ठीक, ओके। तो ये भी कंप्लीट आपको आप तक पहुंचाए जाते हैं। जो आप पेड कंटेंट लेते हैं उसमें हमारा फुल कंटेंट मिलने के बाद ये आपको एक्स्ट्रा दिए जाते हैं। वो पवन था, ये एग्जाम टाइम का गोल्ड सीरीज है, देख पा रहे हैं, पेपर सेकंड ही दिखा रहे हैं हम आपको, ओके। ये देखिए कंप्लीट पीडीएफ विद्यार्थियों तक पहुंचाई गई है, इसकी भी कंप्लीट पीडीएफ दी गई है।
अब आप ये मत समझिएगा कि सिर्फ इन्हीं क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ अब तक पहुंचाई जाती, नहीं, ये तो एक्स्ट्रा में दिए जाते हैं, फुल हमारा कंटेंट दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद ये हम इसलिए साथ में देते हैं आपको ताकि आपके अंदर ये ना रहे कि यार हमने सर का कंटेंट पढ़ा, जो मार्केट में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बैंक आए हैं वो हमने नहीं पढ़े, तो इसीलिए ये भी आप तक पहुंचा दिए जाते हैं ताकि आपको बाहर पैसा ख़राब ना करना पड़े, एक ही जगह आपको हर चीज़ मिल जाए। ओके, तो उसके लिए जो नंबर दिया गया है वहाँ मैसेज कीजिएगा। आर एम एस ए का पूरा रूप क्या है? आर एम एस ए का पूरा नाम होता है राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा आयोग। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा आयोग एन टी ई की स्थापना हुई थी। एन टी ई की स्थापना जो है वह 2017 में हुई थी। समय बहुत कम बचा है आपके पास, ये मान के चलिए चार सब्जेक्ट हैं और सिलेबस बहुत ज़्यादा है। अभी भी नहीं पढ़ोगे तो बहुत पिछड़ जाओगे, बैक लग जाएगी, आगे फिर धक्का खाते घूमोगे। उच्च शिक्षा में वर्तमान सकल, अच्छा जो नंबर दिया गया है एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, nine six two eight one eight two six four nine जो नंबर दिया गया है सिर्फ यही आपको मैसेज करना है, nine six two eight one eight two six four nine. उच्च शिक्षा में वर्तमान सकल नामांकन अनुपात जी ई आर कितना है? प्यारे दोस्तों, यह जी ई आर अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं। एक तो ये कि वर्तमान की तो बात यहाँ पे नहीं हो रही है क्योंकि वर्तमान में हुआ ही नहीं है तेईस चौबीस में। दो हज़ार चौदह पंद्रह में जब ये सकल नामांकन अनुपात निकल कर के आया था दो हज़ार चौदह पंद्रह में, तब ये था तेईस पॉइंट सात, ठीक है, तेईस पॉइंट सात था। और दो हज़ार इक्कीस बाईस में ये बढ़ करके अट्ठाईस पॉइंट चार हो गया। ओके, अट्ठाईस पॉइंट चार कब हुआ? दो हज़ार इक्कीस बाईस में, और चौदह पंद्रह में तेईस पॉइंट सात था। तो ये दो ही सकल नामांकन अनुपात निकल करके आते हैं जो कि ऑप्शन में है ही नहीं, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। इक्कीस बाईस की अगर हम माने तो अट्ठाईस पॉइंट चार जो कि इसमें नहीं है। ये हमारे सौ क्वेश्चंस कवर होते हैं। कैसी रही क्लास कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में। जो नंबर दिया गया है वहाँ मैसेज करके नोट्स ले लीजिए, पढ़ाई शुरू कर दीजिए। Thank you so much.